जशीराम हमारी एक और वीडियो में आपका स्वागत है मेरा नाम है ममित और यह अपने सामने खड़ी है टोयटा ग्लेंजा और यह इसका एस वेरियंट जो कि इसका सेकेंड बेस मॉडल है एक शोग मापको एक और सकता है साथ लाग पिछेटर हजार रुपे देखेंगे इस बेरिकर करते हैं शुरूब यह है घाड़ी की फ्रंट लोग सामने मिल जाता है आपको टोयटा के लोगों जो की क्रोम में है साथ में क्रोम में विंक्स भी मिल जाते है आपको ग्रिल पर नीचे इज़र लेखें तो इस वेरियंट में नहीं मिलने वाले आउटलाइन जो है वो आपको क्रोम में दे रखी है और देखने में अच्छे लगी है अब बात करते हैं इसके डामिंशन के बारे में 1745 mm इसकी विड्थ साइड में चलें 4990 mm की लेंथ आपको मिल जाती है 2520 mm का मिलता है आपको इसमें वील बेस और 170 mm का अच्छा खास आपको ग्राउंड क्ल मिलता है फ्रेंट वील में डिस्ट ब्रेक मिलती है और रियर वील में ड्रम ब्रेक वार्व आपको बॉड़ी कलर मिलते हैं और वार विम कूपर दे रखा है टर्निंग इंडिकेटर एपलर आपको ब्लेक कलर में पीचे इधर छोटा सा मिल जा ता आपको क्वाटर लास के यह गाड़ी की साइड लुक, लुक्स पोर्टी, काफी अच्छी लगते हैं, प्रेजन्स जो है, वो भी गाड़ी की काफी अच्छी है, और अब रियर में चले, यह है गाड़ी की रियर लुक, इसके बारे में बात करते हैं, इधर आपको टोयोटा के लोगो, इधर एस यान यह होगे रिफ्लेक्टर, टेल आट्स की बात करें, तो यह कुछ डिजाइन है, टेल आट्स का, अपको इसमें मिलती है, यह होगे टर्निंग इंडिकेटर, और यह रिवर्स लैंड, और लेट साइड बेरख इसका 37 लीटर का पेट्रोल फ्यूल टेंक, बूट स्पेस की भ बूट स्पेस, विच इस वाइट गूट, इदर होगते रखा है, सामान वगरा टाकने के लिए, और दूसरी साइड ने है, बूट लैंप वगरे भी आपको इसमें नहीं मिलता है, और स्पेर वील, साइज जो वही सेम है, नॉर्वल स्टील रम है, और साइज वही 185 पैसे आपको मिल जाएगा, इसको गरते हैं भी बंद, और चलते हैं इसकी फेंट सीट पर, चाबी कुछ इस थरा कि आपको मिलने वाली है, दोनु चाबी हम से इंटर लॉकेंग मिल जाती है आपको, और दोर हैंडल जो है, वो भी आपको बॉड़ी कलर ही मिलते हैं इस में है, ग्रैब हैंडल यह हो गया, चारो पाव विंडोज मिल जाती है, लॉक अनलॉक विंडोज को लॉक अन निकले, वो आर भी हैं, आपको इलेक्रिकली अड्जेस्टबल और फोल्डेवल दोनों मिलते हैं, डोर हैंडल आपको मैट प्लैक में ही ओफर किया गया है, इदर तीन पैडल से आपको मिलते हैं, एक्सकलेटर, ब्रेक, क्लच, डैड पैडल दे रखका है, यहां से फ्यूलेड ओपन हो गए, यहां से बाउनट ओपन, अदर को स्पेस है, यह इंजिन का आइडियल स्टार्ट स्टॉप बटन, ट्रेक्शन कंट्रोल, ओन अउफ खन अब होगा, अब बात करते हैं, बात करते हैं, अब को नॉर्मल मिलता है, अब अगरा नहीं है, इस पर फ्लेट बॉटम स्टेरिंग है, इधर इंफोटेन्मेंट के कंट्रोल मिल जाते हैं, इधर टेलीफ़नी के कॉल कट वईस कमांड के लिए, इधर टेटा के लोगो, एर बैजिंग सेफटी फीचर की बात करें तो इसमें आपको मिलते हैं दो एरभैग ABS एबडी ट्रेक्शन कंट्रोल एलेक्ट्रोनिक स्टैबिलिट कंट्रोल ब्रेक असिस्ट हिल असे जैसे सेफटी फीचर्स स्टेरिंग की अज़ेस्मेंट देखें तो टिल्ट और के बड़ टिल्ट ऑप्शन आपको मिलता है टेल्सकोपिक नहीं है और यह है सामने बाई इसके बारे में बात कर लेते हैं तो देखो इधर दे रखा है टेकोमीटर 8000 तक की आर पीम और इसी के अंदर जो है ABS और ब्रेक वर्निंग और आपको शो हो रही होगी पीच में छोटी से M.I.D. दूसी साइड स्पीडोमीटर जिसमें 220 किलोमीटर पर आउर तकी स्पीड ट्रेक्शन कंट्रोल ओन आफ की वर ट्रिप की डीटेल्स नकाल सकते हो और यहां से आप इसकी सेटिंग और अगरा कर सकते हो इधर देखें तो 7 इंच की टस्क्रीन आपको इसमें मिल जाती है अंड़ोड आटो और एपल का प्ले के साथ साथ में मिलते हैं चार स्पीकर्स और इसको बंद कर देते हैं अभी यह होगे AC बेंट्स बीच में हजार का बटन और यह देखो फिनिशिंग दे रखिया प्यानो ब्लेक की नीचे यह होगे बेज कलर यह है AC आटोमेटिक लाइमेट कंट्रोल आपको मिल जाता है मतलब आटोमेटिक AC इधर 12 वाट का पावर सॉकिट इधर एक USB पोर्ट इधर बॉक्स देखें तो डी से साइज का क्लॉप बॉक्स है फरस्ट एड किट वगएर भी इसमें रखियो है मैनुली डिमिंगा यार भी हम आपको मिलता है और इधर ड्राइवर साइड आपको वैनिटी मिरर नहीं मिलता सानवाइजर का जो मैटीरियल है वो चलो ठीक ठाग है और को ड्राइवर साइड आपको वैनिटी मिरर मिल जाता है एरवेक का स्टीकर इधर दे रखा है फ्रंट में दो कैमिल लाइट आपको मिलती है दोनों हैलोजन में है और इधर का तो बस यही है देख लो एक बाद डैश वोट की लोक कमेंट में बताना कोई चीज मिस हो ग लेते हैं ठीक है चाभी निकाल लेते हैं और अभी चलते हैं कि अधर पहले दोर पाइनल की बात करेंगे अभी आपको सॉफट अच मिल जाता है वेज ब्लैक कि राव एंडल पाव इंडो का बटन नीचे बाटल होल्डर स्पीकर की बेस्मेंट टोर तो wszyscy मिस हैं और बैकशीट सिप्सेंटे और अभी इदर की बात करते हैं थाई सपोर्ट तो ठीक ठाक आपको मिल जाता है नीर ऊच्छीं लैक रूम आपको अच्छा है और एक चीज है बस पीछे आपको इस इवेंट्स नहीं मिलते है पकी एक 12 वोट का पाव सॉकेट दे रखा है इधर भी कुछ स्पेस है इधर भी कुछ स्पेस है बीच में जो हम पहे यह माइनर साही समझो इसको तीन बंदे फिर भी आराम से बैठे जाएंग कोई दिकत नहीं जादा बढ कैसा लग रहा कमेंट्स में ज़रूर बताना सीट कमफर्टेबल हैं थाइस बोट वगरा अच्छा है और गाड़ी की जो ओवरॉल लुक है फीचर्स वगरा भी घाड़ी आपको अच्छे खासे प्रोवाइड कर देती है तो उसके हिसाफ से देखा जाए तो ठीक है बाकि ह चलते हैं दिखाते हैं आपको इसका इंजिन कमपाट्मेंट वगरा अब यहां से किया बॉनिट उपन और यह इसका इंजिन ऊपर इंशलेशन पैड़ मिल जाता है नीचे इंजिन गाड़ आपको मिल जाता है इंजिन की बात करें तो इसमापको मिलता है 1.2 लीटर का 4 सिलिंडर पैट्टोल इंजिन जो की जनरेट करता है 88.5 भी एच्प की पावर और 113 नम का टॉर्क मालेज आपको लगवग 22 के MPL का निकाल के दे सकती है बड़े आराम से अभी इसको करते हैं तो यह थी अभी आपके सामने 2024 टोयोटा ग्लेंजा और यह था इसका एस वीरियंट जो की इसका सेक्टिंग बेस मॉडल है एक शोरूम आपको कॉस्ट करता है साथ लाग पिछेतर अजा सब्सक्राइब साथ में जो बैल आइकन उसको प्रेस करते हैं अजिस से आप कोई भी हमारी नोटिफिकेशन मिस्स ना कर पाए अभी के लिए बाए-बाए मिल तक वीडियो में जैशी रहा हूं